shivpuri शहर के गांधी चौक स्थित मुख्य बाजार की भोला ब्रदर्स नाम की किराने की दुकान में शुक्रवार रात चोरी हो गई। चोरी हुए सामान की कीमत करीब डेढ़ लाख रुपए है। चोरी की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे shivpuri एसडीओपी अजय भार्गव सहित कोतवाली प्रभारी अमित भदौरिया को व्यापारियों की नाराजगी का सामना करना पड़ा। आक्रोशित दुकानदारों ने पुलिस गश्ती पर सवाल खड़े किए और बताया कि बाजार में चोरी होने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। गांधी चौक पर एकत्रित हुए दुकानदारों ने बाजार बंद करने की बात कही, लेकिन एसपी रघुवंश सिंह भदौरिया के आश्वासन के बाद व्यापारियों ने बाजार बंद नहीं किया। चोरी की ये वारदात सीसीटीवी में भी कैद हुई। भोला ब्रदर्स के संचालक विजय बंसल ने बताया कि उनकी दुकान के शटर्स को तोड़कर अज्ञात चोर दुकान से डेढ़ लाख रुपए के सिगरेट, पान मसाला, बीड़ी के बंडल चोरी कर ले गए हैं। विजय बंसल ने बताया कि रात्रि करीब एक बजकर सैंतीस मिनट पर उक्त चोर बाइक के साथ पोहरी बस स्टैंड के पास सीसीटीवी में देखा गया। इसके बाद चोर गुरुद्वारा होते हुए एक बजकर तैंतीस मिनट पर दुकान पर पहुंचा था, जहां संबल टायर लीवर की मदद से चोर ने दुकान के शटर को तोड़कर दुकान के अंदर प्रवेश किया। चोर करीब पंद्रह मिनट दुकान के भीतर रहा। उसके बाद दुकान में रखे सिगरेट, पान मसाला और बीड़ी को कट्टों में भरकर अपने साथ ले गया। आखिरी बार चोर कमलागंज क्षेत्र में लगे सीसीटीवी में कैद हुआ। कोतवाली थाना पुलिस ने अज्ञात चोर के खिलाफ मामला दर्ज कर चोर की तलाश शुरू कर दी है।